हेलो दोस्तों, मैं Akhilesh Awasthi Guidely official YouTube channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के हमारे इस सेशन में क्या है, क्या जानेंगे हम आज। आज दोस्तों हम जानेंगे longest bridges of India, जो भारत के सबसे लंबे जो पुल हैं उसके बारे में आज हम इस सेशन में जानेंगे। और कितने 25, जो 25 longest bridge हैं भारत के, उसके बारे में जानेंगे। देखिए ये किसका पार्ट है दोस्तों, ये स्टैटिक जीके का पार्ट है। किसका पार्ट है ये? स्टैटिक जीके का। कोई भी एग्जाम हो, चाहे आप बैंक के एग्जामिनेशन की बात कर लीजिए, चाहे एसएससी की एग्जामिनेशन की बात कर लीजिए, स्टैटिक जीके का पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है और एक नंबर का क्वेश्चन हमें स्टैटिक जीके के पार्ट से मिलता है। तो स्टैटिक जीके में आज हम इंडिया के longest bridges की बात करेंगे, क्या क्या हैं वो bridges, उनके बारे में हम जानेंगे। तो इस सेशन के साथ जुड़े रहिएगा दोस्तों। तो पहले एक बात कर लेते हैं दोस्तों, जो RBI और SBI के मेंस एग्जामिनेशंस हैं उनके लिए और आगे बैंक के जितने भी एग्जामिनेशंस आने वाले हैं उनके लिए guidely ने आपके लिए एक एक्सप्रेस वीडियो कोर्स लॉन्च किया है दोस्तों। बहुत ही अच्छा ये कोर्स बनाया गया है, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं इसमें और यूट्यूब का अब तक का सबसे बेस्ट कोर्स है ये। टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगी यहाँ पर आपको, 400 प्लस प्रैक्टिस पीडीएफ्स मिलेंगी, प्रैक्टिस क्विज है यहाँ पर, weekly live doubt clearing sessions मिलेंगे, पर्सनल गाइडेंस है secret Telegram group, secret Telegram group पे। और ये सबसे अच्छी बात है, एक देखिए हर एक प्रोडक्ट की एक यूएसपी होती है ना, यूएसपी यूनिक सेलिंग पॉइंट। तो इसकी यूएसपी क्या है? लाइफ टाइम वैलिडिटी, याद रखिएगा ये मेन यूएसपी है इसकी। मतलब अब तक जितने भी यूट्यूब पे कोर्स हैं कोई भी आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। ये एक ऐसा कोर्स डेवलप किया गया है जो आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी प्रोवाइड करेगा। प्रीवियस ईयर्स के रिविजन्स भी होंगे यहाँ पर। तो दोस्तों इस कोर्स के बारे में और ज़्यादा डिटेल के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, इस मेल पर आप मेल कर सकते हैं। और दोस्तों इस कोर्स को अगर आप परचेज करते हैं और इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाता है तो दोस्तों 100% कैशबैक भी है। मतलब ये कोर्स पैसा कमाने के लिए नहीं बनाया गया है दोस्तों, आपके सिलेक्शन के लिए बनाया गया है। ठीक है, आपका सिलेक्शन होता है, आप हमें इन्फॉर्म करेंगे और देन उसके बाद आपको 100% कैशबैक भी दे दिया जाएगा। देन यहाँ पर क्या क्या होगा इस कोर्स में, हाई लेवल पजल्स होंगी दोस्तों, हाई लेवल डीआई होगी, रीजनिंग है यहाँ पर सारे के सारे टॉपिक्स, इंग्लिश लैंग्वेजेस हैं, ए टू जेड अर्थमेटिक है, जनरल बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस को कवर किया गया है। और दोस्तों बहुत ही कम अमाउंट में 1499, 1499 इस कोर्स की कॉस्ट है और ये लिमिटेड ड्यूरेशन के लिए, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, सभी लोग घर में हैं, तो इसलिए उसको देखते हुए इसकी कॉस्ट बहुत ही कम रखी गई है दोस्तों। देन किस तरीके से सब्सक्राइब करना है इस कोर्स को, तो इस वेबसाइट पर आप विजिट करिए या इस नंबर पर कॉल करिए या इस मेल पर आप मेल करिए। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने सेशन की तरफ। तो longest bridges above water in India ये आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले समझ लीजिएगा ब्रिज क्या है। देखिए ये एक इमेज बनी है, तो ब्रिज आप देख रहे हो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को कनेक्ट कर रहा है। अब देखिए अगर कंट्री के बिहाफ पे हम बात करें तो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर के बिहाफ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ब्रिज। कैसे इंपॉर्टेंट होता है इकोनॉमिक, और अगेन ब्रिज जितने भी हैं ये इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट होते हैं। किसका पार्ट होते हैं दोस्तों? इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट होते हैं। अब सोचिए यहाँ से यहाँ को कनेक्ट कर दिया गया, क्या बना के? एक ब्रिज बना करके। जब ये ब्रिज नहीं था तो सोचिए जो मान लो ये ऐसे पूरा घूम करके यहाँ पर पहुँचना होता होगा, मान लीजिए आप इस तरीके से, तो इतना मान लीजिए ये घूमने से कितना है, ये 25 किलोमीटर का दायरा था, और ये जब ब्रिज बना दिया गया पूरा प्रॉपर तो ये एरिया कितना हो गया, 10 किलोमीटर हो गया। तो दोस्तों सोचिए पंद्रह, ये जो दस, ये जो 15 किलोमीटर का डिस्टेंस था जो हमें पहले कवर करना पड़ता था ज़्यादा, अब ये कम कवर करना पड़ेगा। तो सोचो, तो दोस्तों सोचिए, एक तो ये 15 किलोमीटर का डिस्टेंस डेली कितने वाहन करते थे, उनमें कितना पेट्रोल खर्च होता था, ये बात सोचिए। तो देश के बिहाफ पर जब एक ब्रिज बनाया जाता है तो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छा होता है, लॉजिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छा होता है, और एक जगह से दूसरी जगह को कनेक्ट करता है, जिससे बहुत सारी जो ऑब्स्टेकल्स हैं वो खत्म हो जाती हैं। वही यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों, a bridge is a structure built to span physical obstacles. जो फिजिकल ऑब्स्टेकल्स हैं विदाउट क्लोजिंग द वे, ठीक है, underneath such a body of water, ठीक है। इसको हमें अगेन, हमने जो ब्रिज बनाया है, ये देखिए आप, ये जो नदी है बह रही है, हमने इसका बहना नहीं रोका कि ऐसा बना दिया हो कि नदी यहीं पर रुक गई हो, नहीं। तो अगेन वही है, बॉडी ऑफ वाटर जो है वो बहती रहेगी। वैले है दो घाटियों को जोड़ने के लिए, दो सड़कों को जोड़ने के लिए, for the purpose of providing passage over the obstacles, obstacles के ऊपर से पासेज प्रोवाइड करने के लिए ब्रिज का निर्माण किया जाता है। It is considered as the critical component of a nation's infrastructure. अभी क्या बताइए, नेशन के इंफ्रास्ट्रक्चर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। It increases the cash flow, obviously cash flow बढ़ेगा। अब ये कनेक्ट आपने कर दिया, ये रीजन यहाँ से कनेक्ट नहीं था, तो आप सोच लीजिए बहुत सारी कमियां होती होंगी। अब आपने कनेक्ट कर दिया, अब क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर क्या होगा, व्यापार होगा इनके बीच में, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से समझना है इसको दोस्तों। बढ़ते हैं तो दोस्तों, सबसे पहले भारत के सबसे लंबे सेतु की बात कर रहा हूँ, सबसे जो लॉन्गेस्ट है अब तक का, ठीक है। अभी तक भारत में जितने भी ब्रिज बने हैं उनमें सबसे लंबा जो ब्रिज है, सबसे लंबा पुल वो कौन सा है, bhupen hazarika setu. अभी इनॉग्रेशन किया गया था इसका 2017 में प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। इसे ढोला सदिया ब्रिज भी कहा जाता है। पहले इसका ढोला सदिया नाम था, फिर इसका नाम कर दिया गया bhupen hazarika setu, याद रखिएगा। अब कंस्ट्रक्टेड ओवर किसके ऊपर बना है दोस्तों, ये लोहित रिवर के ऊपर बना है। लेंथ 9150, मतलब 9.1 किलोमीटर दोस्तों। कितना लंबा है ये, 9.1 किलोमीटर लंबा ब्रिज है। 2017 में ओपन किया गया जनता के लिए। और लोकेशन इसकी कहाँ है दोस्तों, लोकेशन है इसकी तिनसुकिया आसाम। और ट्रांसपोर्टेशन किस तरीके का ये पुल है, तो ये रोड, सड़क का पुल है। किसके, किसका पुल है, सड़क का पुल है। और ये कनेक्ट किसको करता है दोस्तों, ये north east state of Assam, जो उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्ववर्ती राज्य आसाम है, आसाम और अरुणाचल प्रदेश को कनेक्ट करता है ये ब्रिज, याद रखिएगा। ये इसकी इमेज है दोस्तों, तो ये कनेक्ट करता है। तो ये है सबसे लंबा bhupen hazarika setu. इसके बाद पढ़ते हैं गोदावरी फोर्थ ब्रिज। ये गोदावरी नदी पे बना हुआ चौथा ब्रिज है और ये लेटेस्ट ब्रिज है गोदावरी नदी पर बना हुआ गोदावरी फोर्थ ब्रिज, इसीलिए इसका नाम है गोदावरी फोर्थ ब्रिज। और दूसरा इसका नाम है कोवूर राजमुंद्री बाईपास ब्रिज, ये भी इसका एक दूसरा नाम है। किस नदी पे बना है? तो दोस्तों ये गोदावरी नदी पे बना है। लेंथ क्या है इसकी? ये 6000 मीटर है, 6000 मीटर लगभग 6 किलोमीटर हो गया ये। देन कंप्लीटेड ओपन, कब ओपन किया गया? ये दोस्तों 2015 में ओपन किया गया। क्या है इसकी लोकेशन, कहाँ पर है ये पुल? ये है पुल राजमुंदरी आंध्र प्रदेश में। और ये भी क्या है? सड़क का पुल है, रोड पुल है। ये कनेक्ट करता है किसको दोस्तों? ये Kovvur in West Godavari district to Diwan Diwan Cheruvu junction in Rajamahendravaram in East Godavari district. In parts को ये क्या करता है? कवर करता है दोस्तों, कनेक्ट करता है। तीसरा ब्रिज है mahatma gandhi setu. ये किसके ऊपर बना है दोस्तों? ये गंगा नदी के ऊपर बना है mahatma gandhi setu. इसकी लेंथ कितनी है? और ये भारत का तीसरा सबसे लंबा पुल है, 5750, 5750 मीटर, लगभग 5.75 किलोमीटर, याद रखिएगा। ये कब ओपन कर दिया गया था? ये 1982 में ओपन किया गया था दोस्तों। लोकेशन क्या है इसकी? पटना, हाजीपुर, बिहार, ये लोकेशन है इसकी। ये भी कैसा पुल पुल है? ये रोड का है, मतलब सड़क का पुल है। ये कनेक्टिंग, ये किसको कनेक्ट कर रहा है दूसरा? ये कनेक्ट कर रहा है Patna in south to Hajipur in the north, मतलब बिहार में ही ये क्या है, मतलब साउथ, जो पुल के साउथ में पटना है और नॉर्थ में क्या है, हाजीपुर। इन दोनों एरिया को कनेक्ट कर रहा है ये पुल mahatma gandhi setu. देन चौथा है bandra-worli sea link. बहुत अच्छे से आप जानते होंगे, मुंबई का बहुत फेमस पुल है bandra-worli sea link, ठीक है। ये किसके? माहिम बे पे बना है, माहिम की खाड़ी है, ठीक है, अरब सागर की, तो इसी पर ये पुल जो है बना हुआ है। लेंथ मीटर, इसकी लेंथ क्या है? फाइव, फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, लगभग 5.6 किलोमीटर लंबा ये पुल है। ये कब ओपन किया गया दोस्तों? 2009 में ओपन किया गया। लोकेशन कहाँ है? मुंबई, महाराष्ट्र। और ये भी सड़क का पुल है, रोड, जो ट्रांसपोर्टेशन टाइप का है इसका दोस्तों रोड। ये कनेक्ट कर रहा है किसको? Bandra in the western suburbs, जो पश्चिमी सुदूरवर्ती है बांद्रा, उसे कनेक्ट कर रहा है वर्ली इन साउथ मुंबई, जो दक्षिणी मुंबई का भाग है वर्ली, उसको कनेक्ट कर रहा है। इसी के लिए इसका नाम है बांद्रा वर्ली, मतलब बांद्रा से वर्ली को कनेक्ट करता हुआ एक सी लिंक, मतलब समुद्र का लिंक। देन पांचवा अभी इनॉग्रेट किया गया 2018 में, और ये भी प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया। बोगी बील ब्रिज, क्या नाम है इसका? बोगी बील ब्रिज। ये किसके ऊपर बना है दोस्तों? ब्रह्मपुत्र रिवर के ऊपर बना है, ब्रह्मपुत्र रिवर। इसकी लेंथ कितनी है? 4940, मतलब 4.9 किलोमीटर लंबा ये ब्रिज है लगभग। कंप्लीट कब किया हुआ हुआ है ये? 2018 में कंप्लीट हुआ है। लोकेशन इसकी क्या है? लोकेशन इसकी है डिब्रूगढ़ आसाम, डिब्रूगढ़ आसाम। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? रेल कम रोड। अब देखिए रेल कम रोड का मतलब ये है, ये पुल इस तरीके का बनाया गया है कि इसके ऊपर दोस्तों क्या है? सड़क है। ये आप जो ये लाइन जा रही है ये सड़क है, और ये इसके अंदर से क्या निकलेगी? ट्रेन निकलेगी। मतलब साथ साथ है, दोनों के लिए अलग अलग नहीं है। नीचे से ट्रेन निकलेगी और ऊपर से सड़क का है, तो जितने भी सड़क पे जो वाहन चलते हैं, जो व्हीकल्स चलते हैं, वो मूव करेंगे। दैट्स वाई नाम है रेल कम रोड ब्रिज, मतलब दोनों काम हो रहे हैं यहाँ पर। आप देख लीजिए ये एक इमेज है, ये रेल निकल रही है नीचे से और इसके ऊपर क्या है? सड़क है। तो रेल कम रोड ब्रिज है। कनेक्ट कर रहा है किसको? तो Dhemaji district and Dibrugarh district in Assam. Assam के ही ये दोनों जिले हैं, इन दोनों जिलों को कनेक्ट कर रहा है ये ब्रिज। Then Vikramshila सेतु, विक्रमशिला सेतु ये किस पर बना है? ये गंगा नदी पर बना है, constructed over Ganga river. Length कितनी है इसकी? 4700 मीटर, मतलब 4.7 किलोमीटर। देन ये कब कंप्लीट हुआ था? जनता के लिए खोला गया था 2001 में। लोकेशन क्या है इसकी दोस्तों? इसकी लोकेशन है भागलपुर, बिहार। ये भी कैसा है? ये सड़क का पुल है दोस्तों। देख कनेक्ट किसको कर रहा है ये? ये कनेक्ट कर रहा है एनएच नेशनल हाईवे 33 और नेशनल हाईवे 31 को, running on the opposite side of the Ganges. मतलब एक तरफ क्या है? एनएच 33 है, एक तरफ क्या है? एनएच 31 है, तो इनको कनेक्ट कर रहा है। इट ऑल्सो कनेक्ट्स, और क्या कनेक्ट कर रहा है? भागलपुर। भागलपुर को कनेक्ट कर रहा है किससे? पूर्णिया और कटिहार, ये दोनों कहाँ हैं? बिहार में हैं, तो इसे कनेक्ट कर रहा है ये। देन वेम्बनाड रेल ब्रिज, ये रेल का पुल है वेम्बनाड में, कहाँ कंस्ट्रक्टेड ओवर वेम्बनाड लेक, जो वेम्बनाड झील है, ठीक है, उसे कनेक्ट कर रहा है ये, मतलब सॉरी उस पर बना हुआ है ये। लेंथ किसकी इसकी? 4620 किलोमीटर इसकी लेंथ है, मतलब 4.6 किलोमीटर लगभग। कब कंप्लीट हुआ ये? 2011 में कंप्लीट हुआ। लोकेशन क्या है इसकी? कोची, केरला। और ये कैसा ब्रिज है? तो रेल ब्रिज है। हेड जो टाइटल है वही रेल ब्रिज है, तो टाइटल से समझ जाइए रेल ब्रिज है। अब ये किस एरिया को कनेक्ट कर रहा है? तो ये कनेक्ट कर रहा है एडापल्ली एंड वलारपदम इन कोची, केरला। एडापल्ली और वलारपदम इन कोची, केरला, कोची केरला में है ये जगह, इन्हें कनेक्ट कर रहा है। आगे बढ़ते हैं, Digha Sonpur bridge, Digha Sonpur constructed over किस पर बना है? ये भी गंगा नदी पे बना है और इसकी लेंथ कितनी है? 4556 मीटर, लगभग 4.5 किलोमीटर।
साढ़े चार किलोमीटर लंबा यह पुल है लगभग। ये कब ओपन किया गया? 2016 में ओपन किया गया। लोकेशन क्या है इसकी? पटना, सोनपुर, बिहार। ये भी दोस्तों रेल कम रोड ब्रिज है। ये क्या है? रेल कम रोड ब्रिज है। अभी आपने इसके पहले देखा था बोगीबील, वो सबसे लंबा रेल कम रोड ब्रिज है। ये सेकंड नंबर पे आता है Digha Sonpur bridge rail cum road. ठीक है, ये रोड है और ये रेल है, याद रखिएगा। देन कनेक्ट कर रहा है किसे? Digha Ghat in Patna and Pahleja Ghat in Sonpur, Saran district in Indian state of Bihar. Bihar जो कि एक भारतीय राज्य है, वहां के दीघा घाट जो कि पटना में है एंड पहलेजा घाट जो कि सोनपुर है, सोनपुर सारण डिस्ट्रिक्ट में, इन इन दोनों को ये कनेक्ट करता है। Then arrah–chhapra bridge, और एक उसका दूसरा नाम है वीर कुंवर सिंह सेतु, याद रखिएगा आरा छपरा भी कह सकते हैं और वीर कुंवर सिंह सेतु भी कह सकते हैं। ये किस पर बना है दोस्तों? ये बना है गंगा नदी पर, constructed over Ganga river. Length कितनी है इसकी? 4350 मीटर, लगभग 4.3 किलोमीटर। देन ये कब कंप्लीट हुआ? 2017 में। लोकेशन क्या है इसकी? आरा छपरा बिहार। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? ये भी सड़क का पुल है, सिर्फ रोड पुल है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ओनली रोड। कनेक्टिंग, ये किसे कनेक्ट कर रहा है? Ara and Chhapra in Bhojpur and Saran district in the Indian state of Bihar. नाम ही है आरा छपरा, तो आरा से छपरा को कनेक्ट कर रहा है ये bridge. Then Munger Ganga bridge, also known as Shri Krishna Setu, इसे श्री कृष्णा सेतु के नाम से भी जानते हैं। और ये मुंगेर गंगा ब्रिज है, ये किस पे बना हुआ है दोस्तों? ये गंगा नदी पे बना हुआ है। लेंथ किसनी है, कि, कितनी है इसकी? 3692 मीटर, मतलब लगभग 3.6 किलोमीटर। देन कंप्लीट कब हुआ ये, कब ओपन किया गया? 2016 में। लोकेशन कहाँ पर है? ये मुंगेर बिहार। ठीक है, ये क्या है? ये भी रेल कम रोड ब्रिज है। ये क्या है? रेल कम रोड ब्रिज, मतलब दोनों चीजें साथ साथ रेल निकलेगी, साथ साथ रोड है, वही देख लीजिए यहाँ पर रेल रोड। देन कनेक्टिंग किसे कनेक्ट कर रहा है ये? तो ये कनेक्ट कर रहा है मुंगेर डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, मुंगेर जमालपुर, ये ट्विन सिटीज हैं। ठीक है, इन इन ट्विन सिटीज को जो जुड़वा शहर हैं इन्हें कनेक्ट करता है various districts of north Bihar. North Bihar के जो बहुत सारे जिले हैं उनको कनेक्ट करता है ये, और ये ट्विन सिटीज हैं मुंगेर और जमालपुर। देन ग्यारहवां है चहलारी घाट ब्रिज। चहलारी घाट ब्रिज ये घाघरा नदी पे बना हुआ है, घाघरा रिवर। इसकी लेंथ कितनी है? 3260 मीटर, मतलब लगभग 3.2 किलोमीटर। और ये कंप्लीट कब किया गया? 2017 में। लोकेशन क्या है इसकी? लोकेशन है, एक तरफ है बहराइच और दूसरी तरफ है सीतापुर। तो बहराइच सीतापुर मतलब इस पुल के एक तरफ है सीतापुर डिस्ट्रिक्ट, दोनों उत्तर प्रदेश के ही डिस्ट्रिक्ट हैं, और एक तरफ है बहराइच डिस्ट्रिक्ट। तो इसकी लोकेशन क्या है? बहराइच सीतापुर। मतलब आप कह सकते हैं अगर दोनों तरफ से हम बात करें, एक तरफ से चलोगे, अगर बहराइच से चलोगे तो पुल क्रॉस करोगे तो सीतापुर पहुंच जाओगे, और सीतापुर से चलोगे पुल क्रॉस करोगे तो बहराइच पहुंच जाओगे। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? ये भी रोड का पुल है। कनेक्ट किसको कर रहा है? Bahraich in the east To Sitapur in the west. मतलब ईस्ट में बहराइच है और वेस्ट में सीतापुर है, तो इनको कनेक्ट कर रहा है ये दोनों डिस्ट्रिक्ट्स हैं। ये दोनों डिस्ट्रिक्ट कहाँ हैं? उत्तर प्रदेश में। देन जवाहर सेतु, जवाहर सेतु ये सोन नदी पे बना हुआ है, सोन नदी, और लेंथ है इसकी 3061, लगभग 3 किलोमीटर लंबा ये ब्रिज है। ये कब कंप्लीट हुआ था, ये कब ओपन किया गया था? 1965 में, 1965। लोकेशन इसकी है देहरी बिहार। ये कहाँ पे है? देहरी बिहार। ट्रांसपोर्टेशन टाइप ये भी सिर्फ रोड का पुल है। कनेक्ट करता है किसे? देहरी ऑन सोन, सोन पर Dehri and Son Nagar in the Indian state of Bihar, इसे कनेक्ट करता है। देन नेहरू सेतु, देखिए इस अभी आपने क्या पढ़ा? जवाहर सेतु। जवाहर सेतु के बगल में ही, मतलब बिल्कुल लगा हुआ। अब यहां पर क्या है, क्योंकि रेल और रोड एक साथ तो है नहीं, अब रेलवे भी तो यहां से अगर लाइन निकली है तो रेलवे लाइन के लिए भी तो ब्रिज होना चाहिए, तो रेलवे लाइन के लिए जो ब्रिज है उसका क्या नाम है? नेहरू। तो याद रखना बहुत आसान है, जवाहर और ये जवाहरलाल नेहरू, तो नेहरू सेतु। तो ये भी किस पर बना है? सोन रिवर पे बना है। इसकी लेंथ क्या है? 3059 मीटर। कंप्लीट कब हुआ ये? 1900 में कंप्लीट हुआ। लोकेशन सेम है, देहरी बिहार, और ये सिर्फ रेल ब्रिज है। वो इसके पहले आपने पढ़ा जवाहर सेतु, वो रोड ब्रिज था, ये रेल ब्रिज है। तो कनेक्ट सेम कर रहा है ये Dehri on Sone, Son Nagar in the state of Bihar. मतलब ये जो जवाहर सेतु है और ये आप देख रहे हैं नेहरू सेतु, ये दोनों सेम नदी पर सेम लेंथ में बने हुए हैं, बशर्ते एक रोड ब्रिज है और एक रेल ब्रिज है। देन कोलिया भूमरा भूमोरा सेतु, याद रखिएगा किस पे बना है? ब्रह्मपुत्र नदी पे बना है। लेंथ कितनी है? 3015 मीटर है। कब कंप्लीट हुआ था? 1987 में। क्या है लोकेशन इस ब्रिज की? तेजपुर, कालियाबोर, आसाम। ये भी क्या है? एक रोड ब्रिज है, याद रखिएगा। कनेक्ट किसे करता है ये ब्रिज? ब्रिज कनेक्ट करता है connect Sonitpur on the north, north में सोनीतपुर है, नॉर्थ बैंक मतलब उत्तरी किनारे पर, with Nagaon district on the south bank, दक्षिणी किनारे पर क्या है? नगांव डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। और ये कहाँ है? आसाम में है, याद रखिएगा। Then Korthi Kolhar bridge, Korthi Kolhar bridge ये कृष्णा नदी पे बने हुए ब्रिज हैं, कंस्ट्रक्टेड ओवर कृष्णा। लेंथ क्या है इसकी? 3000, मतलब एग्जैक्ट 3 किलोमीटर की लेंथ है इसकी। 2006 में ओपन किया गया था। लोकेशन इसकी है बीजापुर, कर्नाटका। लोकेशन क्या है इसकी? बीजापुर, कर्नाटका। और ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है इसका? ट्रांसपोर्टेशन टाइप है इसका रोड, याद रखिएगा। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है इसका? रोड, रोड पे बना हुआ पुल है। देन कनेक्ट किसे करता है? Bijapur and Hubli of Karnataka. Bijapur और हुबली को कनेक्ट करता है कर्नाटका में।
Then Netaji Subhash Chandra Bose Setu, याद रखिएगा किस पे बना है, ये बना है कथाजोड़ी रिवर, कथाजोड़ी नदी है उस पे बना हुआ है। लेंथ है 2880 मीटर, लगभग 2.8 किलोमीटर लंबा ये ब्रिज है। कब कंप्लीट हुआ? 2017 में कंप्लीट हुआ। लोकेशन क्या है इसकी? लोकेशन है कटक उड़ीसा, ठीक है, लोकेशन है कटक उड़ीसा और ये भी रोड ब्रिज है। अब ब्रिज है तो कनेक्ट किसे करता है? ये Bell View Point near Judicial Academy in Cuttack to Trishulia, क्या है? त्रिशूलिया, इसे कनेक्ट करता है ये, याद रखिएगा इस चीज को। देन गोदावरी ब्रिज, ये गोदावरी नदी पे बना हुआ ब्रिज है, ठीक है, constructed over Godavari river, Godavari नदी पे बना है। लेंथ क्या है इसकी? लेंथ है two seven nine zero किल, two zero nine, two seven nine zero metre, मतलब लगभग 2.7 किलोमीटर की लेंथ है। 1974 में ओपन कर दिया गया था ये ब्रिज 1974 में। लोकेशन है इसकी राजमुंदरी आंध्र प्रदेश। कहाँ पे है ये ब्रिज? तो ये ब्रिज है राजमुंदरी आंध्र प्रदेश। और ये भी ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है इसका? रेल कम रोड, ठीक है, मतलब दोनों एक साथ हैं। ऊपर आप देख सकते हैं रोड है और नीचे आप देखेंगे तो क्या है, नीचे रेल है। तो कनेक्ट किसे कर रहा है ये? कोवरूर एंड राजामुंदरी को कनेक्ट कर रहा है। किसे? Kovvur and Rajahmundry. Then Godavari arch bridge, देखिए ये जो आर्क का मतलब होता है ना, ये इस स्ट्रक्चर को कहते हैं। ये जो स्ट्रक्चर बना हुआ है ना इस तरीके का, ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, इसे हम आर्क बोलते हैं। तो ये आर्क स्ट्रक्चर पे बना हुआ ब्रिज है, ठीक है। तो कंस्ट्रक्टेड ओवर गोदावरी, ये भी गोदावरी पे बना हुआ है। लेंथ क्या है? 2745, लगभग 2.7 किलोमीटर की लेंथ है इसकी। कंप्लीट कब हुआ था? ठीक है, 1997 में, लेकिन ओपन कब किया गया? 2003 में ओपन किया गया था जनरल। देन लोकेशन है इसकी राजमुंदरी आंध्र प्रदेश में, और ये सिर्फ रेल ब्रिज है। क्या है ये? सिर्फ रेल ब्रिज है। कनेक्ट कर रहा है किसे? The Kovvur channel and the Rajahmundry channel, इसे कनेक्ट कर रहा है। Hence the bridge is also known as Kovvur Rajahmundry bridge, क्योंकि ये कोवरूर, क्योंकि ये जो ये कोवूर चैनल है इसको कनेक्ट कर रहा है राजमुंदरी से, इसलिए इसका एक दूसरा नाम भी है कोवरूर राजमुंदरी ब्रिज के नाम से भी हम इसे जानते हैं। देन पेनुमुड़ी पुलीगद्दा ब्रिज ये है, तो ये किस पे बना हुआ है दोस्तों? कृष्णा नदी पे बना हुआ है। लेंथ है इसकी 2.2590 मीटर, लगभग 2.5 किलोमीटर, याद रखिएगा। और ये ओपन कब किया गया? 2006 में। लोकेशन इसकी है अवनीगद्दा आंध्र प्रदेश, अवनीगद्दा आंध्र प्रदेश। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? ये रोड ट्रांसपोर्टेशन है, जो कनेक्ट करता है किससे? ये पेनुमुड़ी इन गुंटूर डिस्ट्रिक्ट। पेनुमुड़ी कहां पर है? गुंटूर जिले में है आंध्र प्रदेश के। और पुलीगद्दा ये कृष्णा डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश का, वहां पर है। That's why hence the name, इसी के लिए ये दो एरिया को कनेक्ट कर रहा है ना, उसी के बिहाफ पर इसका नाम है। मतलब पेनुमुड़ी को पुलीगद्दा से कनेक्ट करता हुआ ब्रिज है। पेनुमुड़ी कहाँ है? गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में। और पुलीगद्दा कहाँ है? कृष्णा डिस्ट्रिक्ट। और दोनों डिस्ट्रिक्ट कहाँ है? आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा। देन पंबन ब्रिज, इस ब्रिज को अक्सर आपने देखा होगा, पंबन ब्रिज। ये क्या करता है? पंबन ब्रिज बहुत पुराना ब्रिज है और ये अगर मैं bandra-worli sea link की बात करूं तो bandra-worli sea link के पहले यही क्या था, सबसे बड़ा सी लिंक हुआ करता था, याद रखिएगा। सी लिंक की बात कर रहा हूं मतलब समुद्र पे बना हुआ सबसे लंबा पुल यही हुआ करता था, लेकिन bandra-worli sea link बन गया तो ये दूसरे नंबर पर आ गया, एक तरीके से सी पे बना हुआ। तो कॉन्स्ट्रक्टेड ओवर ये पलक स्ट्रेट, ठीक है, इस स्ट्रेट पे बना हुआ ये पुल है। लेंथ मीटर क्या है इसकी? 2300, लगभग 2.3 किलोमीटर का ये ब्रिज है। और कंप्लीट, ये कब कंप्लीट हुआ था? 1988 में। लोकेशन है इसकी पंबन आइलैंड जो कि तमिलनाडु में है। पंबन आइलैंड तमिलनाडु में है, वहां पर ये बना हुआ है। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? सॉरी ये गलत लिख दिया यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन टाइप, ये ट्रांसपोर्टेशन टाइप है यहाँ पर रेल, कंप्यूटर जी से गलती हो गई। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? ये रेल टाइप है। कनेक्ट किसे कर रहा है? The town of the town of Mandapam in mainland India with Pamban island and Rameswaram. मतलब रामेश्वरम को मेनलैंड से जोड़ने वाला ये पुल है, याद रखिएगा। रामेश्वरम आप जानते हैं तीर्थ स्थान भी है, ठीक है, तो रामेश्वरम को मेनलैंड से जोड़ने वाला ये क्या है? ब्रिज है। Then Badaun Gajdundwara bridge, Badaun Gajdundwara Uttar Pradesh में है। किस पर बना है? गंगा नदी पे बना हुआ है। लेंथ है 2334 मीटर, लगभग 2.3 किलोमीटर। ओपन किया गया 2012 में। लोकेशन है इसकी उत्तर प्रदेश का बदायूं जिला, उत्तर प्रदेश का बदायूं जिला, यूपी वेस्ट में बदायूं डिस्ट्रिक्ट है, तो बदायूं डिस्ट्रिक्ट इसकी लोकेशन है। और ये रोड का ब्रिज है। कैसा ब्रिज है? रोड का, जो कनेक्ट करता है किसे? बदायूं को कनेक्ट करता है गजडुंडवार से, ठीक है। बदायूं डिस्ट्रिक्ट है, बदायूं डिस्ट्रिक्ट को गज गजडुंडवार है, ठीक है, उससे कनेक्ट करने का काम करता है ये ब्रिज। देन नर नारायण सेतु, क्या नाम है? नर नारायण सेतु। ये ब्रह्मपुत्र रिवर पे बना हुआ है, जिसकी लेंथ है 2284, लगभग 2.2 किलोमीटर। कब ओपन किया गया? 1998 में। और लोकेशन क्या है इसकी? लोकेशन है जोगीघोपा, आसाम। आसाम के जोगीघोपा में ये ब्रिज बना हुआ है। ट्रांसपोर्टेशन टाइप क्या है? ये भी रेल कम रोड ब्रिज है। मतलब अगेन आप देख सकते हैं नीचे रेल ऊपर रोड, तो रेल कम रोड ब्रिज मतलब दोनों एक साथ चलेंगे। कनेक्टिंग, ये कनेक्ट कर रहा है जोगी होपा। जोगी होपा क्या है? A town of a town of Bongaigaon district on the north, north में विद Panch Pancharatna a town of Goalpara district on the south. भाई एक तरफ नॉर्थ हो गया, एक तरफ साउथ हो गया, तो नॉर्थ साउथ में क्या है? नॉर्थ में है बोंगाई गांव डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, जहां पर क्या है, जोगी घोपा टाउन है, याद रखिएगा। और साउथ में क्या है, पंचरत्ना, ये टाउन है कहाँ पर, गोलपारा डिस्ट्रिक्ट में। तो इन्हें कनेक्ट करने का काम करता है नर नारायण सेतु। Then Farakka बैराज। अब दोस्तों ये एक बैराज है पूरा का पूरा, इस बैराज पर एक पुल बनाया गया है, याद रखिएगा, तो इसे फरक्का बैराज बोलते हैं, ब्रिज बोलते हैं। तो ये कॉन्स्ट्रक्टेड ओवर किस पे बना है, ये भी गंग ये भी गंगा रिवर पे बना हुआ है। लेंथ है 2240। कंप्लीट कब हुआ था, 1975 में। लोकेशन क्योंकि फरक्का कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल है, और ये भी रेल कम रोड ब्रिज है, मतलब ये भी यहाँ पर भी रेल और रोड दोनों साथ साथ हैं। कनेक्ट कर रहा है किसे, direct road and rail communication. ये रोड और रेल कम्युनिकेशन लिंक है किसका, ये north eastern region with the rest of the country, जो नॉर्थ ईस्ट रीजन है देश का और रेस्ट ऑफ द कंट्री, इसे कनेक्ट करता हुआ ये ब्रिज है दोस्तों। देन आगे है कनक दुर्गा वाराधी, कनक दुर्गा वाराधी ब्रिज, ये किस पर बना हुआ है, ये कृष्णा नदी पे बना हुआ है। इसकी लेंथ क्या है, 2200 मीटर। ये कब कंप्लीट हुआ दोस्तों, ये 1995 में कंप्लीट हुआ। लोकेशन है इसकी विजयवाड़ा, आंध्र प्रदेश। ट्रांसपोर्टेशन टाइप, ये भी एक रोड ब्रिज है, आप देख रहे हैं यहाँ पर दोनों तरफ क्या है, रोडें बनी हुई हैं, तो रोड ब्रिज है जो कनेक्ट करता है किसे, मछलीपत्तनम विद हैदराबाद, मछलीपट्टनम को हैदराबाद से कनेक्ट करने का काम करता है यह ब्रिज। और सबसे लास्ट में है सेकंड महानदी रेल ब्रिज, मतलब महानदी पे बना हुआ दूसरा ब्रिज, ये महानदी पे बना हुआ है। लेंथ है इसकी 2100, मतलब लगभग 2.1 किलोमीटर। ओपन किया गया 2008 में। लोकेशन इसकी है कटक, उड़ीसा। और ये क्या है, ये रेल ब्रिज है। ये क्या है, रेल ब्रिज है, याद रखिएगा। कनेक्ट कर रहा है किसे, तो रेल ब्रिज है, तो रेल ब्रिज कनेक्ट कर रहा है, ये खड़गपुर पूरी लाइन को कनेक्ट करता है और हावड़ा और चेन्नई मेन लाइन को कनेक्ट करता है। तो ये बात याद रखिएगा। तो आज के इस सेशन में हमने पढ़ा कि भारत में 25 सबसे लंबे ब्रिज, जो longest bridge हैं वो कौन-कौन से हैं, उसके बारे में हमने जाना दोस्तों। आशा करता हूं ये सेशन आपको पसंद आया होगा और आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने बता दी, क्योंकि जब भी इसके बारे में बात आती है हमेशा ब्रिज की लोकेशन पर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, देन ब्रिज किसे कनेक्ट कर रहा है ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या ब्रिज किस नदी या किस लेक पे बना हुआ है ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वो सारी चीज़ें मैंने आपके लिए यहाँ पर बता दी, याद रखिएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, अच्छे से देखिएगा कंप्लीट इसको, और, अ, सेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो मिलते हैं अगले सेशन में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए thank you, thanks a lot.